हेलो फ्रेंट्स एक्सक्रास मैं आफका स्वागत है लास 10 कॉड़िटिक इक्वेशन में प्रॉब्लम बेसे नमबर समाइटिशन और 8.7 कॉश्चन नमबर 11 10 तक कर चुकें कॉश्चन नमबर 11 देखें, the sum of a number and its square is 63 by 4 मतलब कोई number है और उसका square है, उसका sum जो हो 63 by 4 आता है, तो find the number बहुत simple question है देखी, कोई number है suppose x, तो number का square क्या हो जाएगा, x square इन दोनों को अगर हम sum करते हैं, तो कितना आता है, 63 by 4 आता है, ठीक है, अब इसको हम simple solve कर लेंगे आता है, now multiply by 4 on, both side, both side मैंने 4 से multiply कर दिया, 4 से 4 cancel हो गया, 4x plus 4x square is equals to 63, क्या यह अपने standard form में है, यह अपने standard form में नहीं है, तो पहले x square का term, फिर x का term, और फिर constant term, तो is equals to 0, अब हम इसको factorization method से solve कर लेते हैं, देखें, यह 63 को मैंने, यहां 4 से multiply किया है, तो minus, 4, 3, 12, 2 carry 1, 4, 3, 24, 24, 25, 252, तो 252, 252 को हम को ऐसे तो parts में break करना है, कि addition, subtraction पर 4x आए, मतलब 4 आए, और multiplication पर 252 आए, तो देखें चला, 252 क्या है, यह 2 से divide होगा, yes होगा, 2, 1 जब 2, 2 to the 4 carry 1, 2 से जब 12, यह 2 से multiply होगा, यह 2 से फिर से divide होगा, हाँ होगा, देखें, 2, 6 जब 12 carry 1, 2, 1 जब 16, यह 2 से, 2, 3 is a 6 carry 1, sorry, 2, 3 is a 6 carry, 2, 3 is a 6, और यह 2, 4 is a 8, यह 2 से multiply होगा, चेके ना, 2 जब 2, 2, 7 जब 14, यह 2 से 16 और 17, यह हमें फोड असेस्में अजस्मेंट करनी पड़ेगी कहीं पर, 252, 4, 3 is a 12, 2 carry 1, 4, 3 is a 24, 25, 4 को मैं ऐसे 2 पर्ट में ब्रेट करना है, तो, 18, 19, 21, 252, 2 से divide किया, 2 3 4, 2 से multiply, और ये देखेंगे यह आपर बड़ोगे यह आम आपध ourselves तो त्री साघ्ञाो है अब ओव Regardless अब देखेंए बंडींवसर्ण अब देखें यह उन्या णर्जां विप्रीं और यह 3 से मल्टीं वबंटीमास कर्णंद 12 यह 3 से divide होगा 3 7 चा 20 पर यह 3 से multiply होगा 36 अब देखिए यह हो गया बस यह 7 इंटू आप इसको 36 को कहा लिए सिक तो 2 इंटू 18 और 7 तो जा 14 और 18 ऐसे दो नमबर हैं जिनको आप subtract करोगे तो कितना आएगा 4X 2, 4X square plus 18 X minus 14 X minus 63 is equals to 0 यहां से आपको क्या common मिलेगा 2X actually 2X common मिलेगा 2X रहां क्या बच्चेगा आपका 2X plus 9 minus 14 sorry यहां से आपको देखी का common मिलेगा 3 plus 7 यह 7 आप common ले सकते हैं यहां से minus का 7 common लिया तो 2X plus 9 is equals to 0 यह आगे आपका 2X minus 7 और यह आपका 2X plus 9 is equals to 0 तो 2X minus 7 is equals to 0 तो X is equals to 7 by 2 इसी तरीके से X is equals to minus 9 by 2 अगर आप 2X plus 9 is equals to 0 लेंगे तो देखी क्वेशन क्या मिला जा रहे हैं the sum of a number and its square is 63 by 4 find the number तो number के बारे को information तो दी नहीं जा रहेगी positive है या negative है तो both the answers are acceptable X is equals to 7 by 2 और X is equals to minus 9 by 2 तो आप condition में रखोगे तो यह satisfy भी फिर देखां चलिए next question देखते हैं जाना question number 12 है question number 12 में देखें क्या बुला जा रहा है बुला जा रहा है तो there are three consecutive integer such that three consecutive integer देखें three consecutive integer आपको कैसे मिलते है number line पर जाएए ठीके ना यह 0 है यह 1 है यह 2 है यह 3 है यह 4 इसी तरी किसे माइनस 1 माइनस 2 और माइनस 3 तो आपको three consecutive integer suppose हम वो three consecutive integer positive लेकर चल रहे हैं तो देखें कैसे मिलता है one के बाद आपको two कैसे मिलेगा one plus one और two के बाद आपको three कैसे मिलेगा two plus one बोलो या आप जो सबसे पहले वाला है one में अगर आप कितना add कर दोगे two one plus two तो इसी तरीके से अगर आपका पहला positive integer x है तो दूसरा कितना हो जाएगा देखें दूसरा कैसे निकाला जाने मतलब two one plus one मतलब मतले कैसे और योंत अलिवाला जो है यो तो रहे गई उसमें one एक और add कर दो फिर कैसे निकाल भह गई पहले वाला तो रहे गई और उसमें एक और add कर दो तो eq plus one तो पहले है और plus one औरो खर दिया तो कितना पर टो जाब यहां मेरा 1st positive integer कितना है, x, 2nd positive integer कितना है, x plus 1 और 3rd positive integer कितना है, x plus 2, अब देखें क्या बोले जाए, there are 3 consecutive integer, तो मैंने assumption कर लिया, x plus 1 और x plus 2, such that square of the first, देखें, square of the first, तो first का square है, क्या किया जाता है, square of the first, increased by the, square of the first को बढ़ा दिया जाता है, increased by the, बढ़ जाता है, तो क्या लगेगा, plus, increased by the, कैसे बढ़ा जाता है, increase by the product of the other two, product of the other two, other two, आपकी क्या है, x plus 1, और x plus 2 के product से अगर बढ़ा दिया जाता है, तो it gives, product of the other two gives 154, तो 154 आता है, what are the integers, synthesis, synthesis निकाल लें, आप देखिए, simple, एक बार फिर से समझें इसको, देखिए, जब भी आपको 3 consecutive positive integer, consecutive integer बोला जाएगे, तो आप कैसे जुन करोंगे, x, x plus 1, x plus 2, और क्या बोला जा रहा है, देखिए, such that the square of the first, मतला पहले का जो square है, it is increased by, उसको बढ़ा दिया जाता है, क्य जोड़ के बढ़ा दिया जाता है, product of the other two, बाकी जो दोनों remaining आपके जो positive integer, बचे हो हमके product लेकर, इसमें जोड़ दिया जाता है, तो ये कितना आता है, 154, what are the integers, integers, integers क्या होंगे, आप इसको हम simple solve कर लेते हैं, ये x square जाएगा, plus x into x, x square plus plus x into 2, 2x plus 1 into x, x plus 1 into 2, 2 is equals to 154, x square plus x square, 2x square, 2x plus x, 3x, और ये 152 इदर आएगा, तो plus 2 minus 152 is equals to 0, तो 2x square plus 3x minus, sorry, 154 इदर आएगा, तो ये plus minus minus, minus 152 is equals to 0, तो minus 152, 2x square plus 3x minus 152 is equals to 0, ये हमारी equation बन गे, आप minus 152 को आप आगे वाले number से multiply करेगे, तो minus 152 into 2, 2 to the 4, 2 to the 5 to the 10, carry 1 to 2, 2 to 3, 304, और माइनस प्लस माइनस, माइनस 304 है, तो 304 को आपको ऐसे दो पार्ट्स में ब्रेक करना है, कि मुल्टिपिकेशन पर माइनस 304 है, और डिलेशन पर 3 आए, तो देखिए जड़ा, अब करते हैं, 304, ये 2 से डिवाइड होगा, हाँ होगा, तो ये हमने 2 से मुल्टिप्ला होगा, ठीक है, अब देखिए जड़ा, ये आपको फिर से 2 से डिवाइड होगा, तो ये 2 से मुल्टिप्लाई होगा, देखिए मिल गया, 19 और 16, 19 और 16 ऐसे दो नंबर है, जिनको अगर मैं माइनस करो, 19 में से अगर 16 माइनस करोगे तो आपको कितना मिलेगा, तो आपको द प्लस का 3X और 19X अगर माइनस 16X अगर आपको करोगे तो माइनस 304 आएगा, X स्कायर भी, sorry, माइनस 115, 6, 9, जा 54, हाँ, ठीक, माइनस 304 आएगा, माइनस 304 आपको, तो 2X स्कायर ब्लस 3X के जगा आप क्या लिख होगे, 19X माइनस 16, X माइनस 152 इस इक्वेल स्टु जीरो, यहां से यहां तक क्या कावन विल रहा है आपको, X तो क्या हो जाएगा, 2X प्लस, X जा लागया यहां से, 19, माइनस 16 आप क्या लोगे हैं यहां पर, actually, माइनस का 16 नहीं क्या लोगा, यहां पर आपका, माइनस 8 क्या बचाना हो, मुझे यहां क्या बचाना है, 2X ना, अगर तो मुझे यहां 2X लाना है, तो 8 बाहर आजाएगा, तो 2 बचे गाना है, 2X प्लस का, हाँ, और प्लस, यहां पर क्या हो जाएगा, 19, ठीक है, is equals to 0, और X minus 8, और 2X plus 19 is equals to 0, तो X is equals to 8, और 2X plus 19 is equals to 0 रखोगे, तो X is equals to minus 19 by 2, ठीक है, बट इंटीजर हमें क्या बोला है, देखिए ज़रा देरा 3 consecutive इंटीजर है न, इंटीजर क्या होता है, जिसमें fraction पार्ट नहीं होता है, देखिए यहां पर fraction पार्ट आगया है, तो यह acceptable नहीं है, X is equals to 8 is acceptable, X is equals to 8 है, तो first आपका positive इंटीजर क्या हो गया, तो पहला positive इंटीजर आपका कितना हो गया, 8 और दूसरा आपका कितना हो जाएगा, X plus 1 मतलब 8 plus 1, मतलब 9, तो first 8, second 9, third क्या हो जाएगा, X plus 2, X plus 2 मतलब 8 plus 2, 8 plus 2, कितना आजएगा आपका, 10, और देखिए ज़रा, यह condition को भी satisfy कर रहा है, पहले का square में अगर remaining 2 का product आप कर देखिए हो, तो कितना आता है, 154 आता है, 8 और 64 plus 9 into 10, 90 और 90 plus 64, 154, तो condition को भी satisfy कर रहा है, तो these are 3 consecutive, 3 positive integers, such that square of the first is increased by the product of remaining 2, gives 154, next, देखिए जड़ा question देखते हैं, next question number 14 है मेरे पास, the sum of the square of two numbers is 233, दो numbers के square का sum कितना है, 233, ठीक है, तो suppose मेरे पास 31st number X है, और second number मेरे पास कितना है, यह, तो according to the question, according to the question क्या बोला जा रहा है, कि according to the question बोला जा रहा है, पहले का square plus second number का square, first number का square plus second number का square, the sum of the squares of two numbers, दोनो number के square का sum है, वो कितना आता है, 233, बढ़ लिखे, यह double variable में है, तो इसको हम single variable में भी बनाएंगे, case 2 भी बढ़ लेते हैं, किया बोला जा रहा है, and one of the number is three less than twice the other, one of the number is three less than twice the other, मतलब, suppose पैला number आपका x है, और दूसरा number y है, दोनों में से एक number ऐसा है, कैसा है, is such that, यह देखिए ना बोल रहा है, and one of the number, मतलब, दोनों number x और y में से, suppose y, ऐसा number है की, one number is three less than, यह देखिए, one number is, suppose मैं y को लेकर चल रहा हूँ, one number is three less than, three less than, three less than, three less than twice the other, twice the, twice के लिए, two से multiply करेंगे, the other, other कौन सा बच्चा है आपका, x, twice the other, तो y की वैलों इतनी आगे, second statement पटके, two x minus three आगे, ठीक है, आप y की वैलों two x minus three, equation number one में आप ले जाके पट करिए, तो equation आपकी क्या बनेगी, आपका बन जाएगा, x square plus y की जगा क्या आजाएगा, two x minus three, two x minus three का whole square is equals to 233, तो यह आपकी equation बनी है, बस आपको परशान नहीं होना, बिलकुल आप question पढ़ते जाओ, आपने आप answer बिलता जाएगा, देखिए, मैं फिर से बता रहा हूँ, बोले जाएगा, sum of the square of two numbers is 233, तो मैंने दोनों number अपने मेंने सोच लिए, यह की बहिए चलो x और y है, और दोनों का square करके जोड देता हूँ, तो 233 आता है, बड़ अभी यह quadratic equation single variable में बनी नहीं है, इसमें double variable, मतलब जो y है, वो x के term में आ सकता है, जरूर कोई condition दी होगी, देखिए क्या बोल रहा है, and one of the number, मतलब दोनों में से कोई एक भी number, तो मैंने suppose क्या मान लिया है, y, y जो है, it is equals to, 3 less than, 3 कम है किससे, 3 कम है, 2 उने, 1st के 2 उने से 3 कम है, 3 less than twice the other number, 3 less than twice the other number, y is equals to 2x minus 3, यह value में रख दिया, इसको simple, हम solve कर लेंगे, और हमारे answers आजाएंगे, तो देखने हैं जड़ा, यह x square, plus, bracket open करते है, a square, मतलब 2x का square, a square, minus 2 into a, a की जगा, 2x into b, b की जगा, 3, और plus, b square, b square की जगा, 3 square, यहां पर मैं लिख लेता हूँ, y की value क्या है मेरी, 2x minus 3, according to the question, तो a square, a square, minus 2 into a into, 2 into a into b, plus, b square, यह bracket open होगे, is equals to 233, तो x square, plus 2, 2 is a 4, x square, 2, 2 is a 4, और 4, 3 is a 12, तो minus 12, x plus 3, 3 is a 9, is equals to 233, now, 4x square, plus x square, देखें, like terms है, 4x square, plus x square, कितना हो जाएगा, plus, plus, plus sign लगेगा, plus का, 5x square, minus, x कट नमाएगा, 12x, और यह 233, आप इतर पकड़ के लाओगे, तो, तो minus 233 is equals to 0, और देखें जड़ा, यह 233, और 9 को आप आपस में, आपस में आप इसको simplify कर सकते हो, plus minus, minus sign लगेगा, minus का 233, minus 9, कितना हो जाएगा यह, 224, minus का 224, तो, 5x square, minus 12x, minus, 200, कितना हो जाएगा, 233, minus, 9, आपने कितना हो, 224, 224 is equals to 0, अब बस, सिंपल इसको, आपस से सॉल्फ कर लेंगा, आपस से सॉल्फ कर लेंगा, यह लास्ट वाले नमबर को, आगे वाले नमबर से मल्टिप्लाई करेंगे, तो, minus 224 into 5, 22, 5 to 10, 12, 5 to 10, 11, कितना हो जाएगा, 1120, तो, आपसो, 1120, चेके, तो, minus 12 को, आपको ऐसे दो पाट्स में, स्प्लेट करना है, जिनका मल्टिप्लिकेशन, minus 100, minus 1120 आए, और, अदिशन ये सब्ट्रेक्शन पर, minus 12 आए, तो, minus 1120 से ही बनेगा, देखते हैं, बना के, ठीके, ये 2 से डिवाइड हो रहा है, ठीके, इसे 2 से डिवाइड करते है, 2, 5 to 10, 1, 2, 6 चा, ये 2 से मल्टिप्लाई हो जाएगा, 2, 2 से डिवाइड हो जाएड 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 हो अब इसको थोड़ा सा अड़्जस करना पढ़ेगा मज़े एट इंटू देखिए इसको में क्या लेक सकता हूँ एट को में क्या लेक सकता हूँ एट इंटू एट और एटीन को में क्या लेक सकता हूँ एटीन को में लेक सकता हूँ 6 into 6 into 3 तो कुछ adjustment से आ रहा है 8-3-024 और नहीं शायर कुछ गलब के है एक बाट कर लेके हैं देखे 224 into 5 224 into 5 5 for the 22 5 to the 10 12 5 to the 10 11 11 and 22 11 and 20 यह 2 से divide होगा 2 5 to the 10 carry 1 2 6 to the 0 यह 2 से multiply होगा 2 2 0 2 8 0 यह 2 से multiply होगा 2 बन गया देखे 28 into 10 दिलेख सकता हूं 280 को और यह 4 10 into 4 कितना हो जाएगा आपका 40 40 20 28 अगर आप 28 माइनस करोगे तो कितना हैगा 12 अगर नहीं होना तो आप इसको 40 x plus 28 x minus 224 is equal to 0 40 को आप 28 से multiply करोगे तो आपका लेखे 1120 आएगा विकास उसी को बार बार अफेक्टर करके निकाल रहे थे यहां से हैं तक क्या common आएगा आपका 5 x तो यहां पर क्या बच्चा हैगा x minus 8 और plus 28 यहां साब common लोगे तो x minus 8 is equal to 0 तो 5 x plus 28 into x minus 8 is equal to 0 next क्या क्या value बचाएंगी एक बार x minus 8 is equal to 0 रखोगे आप x is equal to 8 और एक बार आप 5 x plus 28 is equal to 0 रखोगे तो x is equal to minus 28 by 5 I का ठीक है तो x is equal to 8 और x is equal to अच्छा देखिए तो यहां पर जो बोलना का साम of the square of 2 number is 233 ना तो पहले एक assumption कर लो अब number तो कैसे भी हो सकते integer हो भी सकते नहीं भी हो सकते तो पहले ही assumption करना हूँ let us assume that the x and y are x and y are intis ठीक है तो यहां बसमें integer लोंगा तो यह तो है यह fraction part में x is equal to 8 यह answer acceptable होगा तो आपका पहला number कितना है? 8 है और दूसरा number आपका कितना है? y y की value x के term में कितनी थी? 2x minus 3 मतलब 2 into x की value 8 minus 3 16 minus 3 मतलब 13 तो answer is x is equal to 8 and the sorry numbers are numbers are 8 and 13 जो की दीए कंडिशन को satisfy करता है आप करके भी देख सकते हो क्या बोले जारा था question में? question में बोले जारा था कि दोनों के square का sum 233 है तो देखिए 8 का square plus 13 का square 8 का square 64 और 13 का square 169 दोनों का आप add का होगे तो 233 आता है ठीक है? तो ये condition satisfy हो रही है इस तरीके से हम problems based on numbers करते है आगी में मैं आपको question कराता हूँ मैं next class में देखिए झाल